Good morning students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में राष्ट्रकूट शासकों के शासन प्रबंध के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, राष्ट्रकूट शासक कौन थे, राष्ट्रकूट राजवंश क्या था, राष्ट्रकूट शासकों का इतिहास में योगदान, ये सब हम पहले वाले वीडियो में पढ़ चुके हैं। तो आप प्ले लिस्ट में जाके और पहले वाले वीडियोज़ को देख सकते हैं, ठीक है। और मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि जो राष्ट्रकूट राजवंश है एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, अतः आपको इस वंश को अच्छे से पढ़ना चाहिए, इसके वीडियोस देखने चाहिए, आपको एग्जाम में बहुत हेल्प मिलेगी, ठीक है। और देखिएगा जो राष्ट्रकूट राजवंश है ये दक्षिण भारत का एक बहुत ही महत्वपूर्ण राजवंश था जिसने इतिहास में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। और देखिएगा जो राष्ट्रकूट शासकों की प्रशासनिक व्यवस्था, इसके बारे में आपको बताना चाहूँगी कि राष्ट्रकूट शासन में जो राजा की स्थिति है ये सर्वाधिक महत्वपूर्ण और सर्वोच्च होती थी, ठीक है। तो जैसे कि महाराजा धीराज, परम भट्टारक जैसी जो उच्च जो सम्मानपरक उपाधियां हैं ये तो इन्होंने धारण की की हैं। इनके अलावा जो राष्ट्रकूट शासक हैं इन्होंने जैसे कि धारावर्ष है, अकालवर्ष है, सुवर्णवर्ष है, विक्रमालोक, जगत जगतुज जगतुग जैसी व्यक्तिगत उपाधियां भी इन्होंने धारण करी हैं, ठीक है। अर्थात खुद ने भी इन्होंने अपनी उपाधियां धारण की हैं, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं राष्ट्रकूट शासकों का प्रशासन। तो देखिएगा राष्ट्रकूट शासकों का राजत्व वस्तुतः आनुवंशिक था तथा सबसे बड़ा अथवा सबसे योग्य बेटा गद्दी पर आता था। युवराज अथवा उसका उत्तराधिकारी का चुनाव राजा अपने जीवन में ही कर लेता था। युवराज आमतौर पर राजधानी में रहता था तथा राज के प्रशासनिक मामलों में मदद देता था, ठीक है। और कभी-कभी सैन्य अभियानों में भी राजा के साथ होता था। कौन? राजकुमार। छोटे राजकुमारों को आमतौर पर प्रांतों का वजीर बनाया जाता था। राजा को राज्य का प्रशासन चलाने में मदद करने के लिए एक मंत्री परिषद होती थी जिसमें प्रधानमंत्री, विदेश मंत्री, राजस्व मंत्री, कोषाध्यक्ष, प्रधान न्यायाधीश, सेनापति एवं पुरोहित होते थे। राष्ट्रकूट राज्य का कुछ भाग क्षत्रपों के अधीन भी था तथा कुछ भाग पर राज्य का सीधा प्रशासन था। महत्वपूर्ण सामंत लगभग पूर्णतः स्वतंत्र होते थे, पर उन्हें शाही दरबार में उपस्थित होना अनिवार्य था। उन्हें नियमित लगान देना होता था तथा एक निश्चित संख्या में सैनिक उपलब्ध कराने होते थे, ठीक है। राष्ट्रकूट राज्य है ये कई प्रांतों, जिनको राष्ट्र भी कहा गया है, तो जो राष्ट्रकूट राज्य है ये कई प्रांतों अथवा राष्ट्रों में विभाजित था, जो विषय अथवा जिलों में विभाजित थे। तो राष्ट्रकूट राजवंश वह प्रांतों में, फिर प्रांत है वो विषयों में या फिर जिलों में विभाजित थे। विषय वह भुक्तियों में विभाजित होते थे, जो 50 से 70 गांवों को मिलाकर बना होता था। भुक्ति 10 से 20 गांवों के छोटे समूह में बंटा होता था।
क्षेत्रीय प्रशासन का प्रमुख राष्ट्रपति होता था, उसे अपने अधीनस्थ अधिकारियों के ऊपर काफ़ी अधिकार होता था। विषयपति अथवा जिलाधिकारी तथा भोगपति अथवा तहसील अधिकारी भी राष्ट्रपति के की तरह है की शक्तियों का अपने सीमित क्षेत्र में प्रयोग करते थे। कुछ विषयपतियों को क्षेत्रीय वजीर का स्तर प्राप्त था। भुक्ति का प्रधान भोगपति होता था तथा उसकी नियुक्ति सीधे केंद्र सरकार के द्वारा की जाती थी। भोगपति नलवंदों अथवा देश ग्राम मुक्तों की मदद से, जिनका पद आनुवंशिक होता था, राजस्व प्रशासन चलाते थे। गांवों के स्तर पर प्रशासन ग्राम प्रमुख तथा लेखापाल द्वारा चलाया जाता था, जिनका पद आमतौर पर आनुवंशिक होता था। ग्रामीण प्रशासन में ग्रामीण सभाओं अथवा समितियों ने काफी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। ग्रामीण प्रशासन में ग्रामीण सभाओं अथवा जो समितियां, इन्होंने काफी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। ग्रामीण सभाएं अनेक उप समितियों में विभाजित होती थी। हर एक उप समिति एक खास काम के लिए उत्तरदायी होती थी, जैसे कि गांव का तालाब है, मंदिर है, सड़क है, इनके लिए उत्तरदायी होती थी जो उप समिति होती थी वो। राष्ट्रकूट स्रोतों में कहीं कहीं विषय महरात तथा राष्ट्र महारत का उल्लेख भी मिलता है, जिससे जिला प्रांतीय मुख्यालयों में इन लोकप्रिय परिषदों के होने का प्रमाण मिलता है। अब देखिएगा राष्ट्रकूट शासन में साहित्य का विकास, ठीक है। तो देखिएगा इस काल में जो संस्कृत साहित्य है इसको आश्रय दिया गया था और राष्ट्रकूट दरबार है इसमें अनेक विद्वान रहते थे, जैसे कि नाल चंपू के रचयिता त्रिविकाराम दसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में हुए। हालयुध ने कवि रहस्य की रचना कृष्ण थर्ड के शासनकाल में की थी। राष्ट्रकूटों द्वारा जैन धर्म को संरक्षण प्रदान करने पर जैन साहित्य ने स्वाभाविक रूप से स्वाभाविक रूप के दौरान काफी विकास किया। अकलंक तथा विद्यानंद ने अष्टशती तथा अष्ट सहस्त्री की रचना की, जो कि आप्त मीमांसा पर टिप्पणियां हैं। तर्क के क्षेत्र में माणिक्य नंदिन ने परि परीक्षा मुख सहस्त्र की रचना आठवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में की। उन्होंने न्याय कौमुदी चंद्रोदय के नाम से एक स्वतंत्र रचना की। अमोघ वर्ष फर्स्ट के धार्मिक गुरु हरिसेन ने हरिवंश की रचना की। वे आदि पुराण पूरा नहीं कर पाए, जो विभिन्न जैन संतों की जीवनी है। इसे अनेक शिष्य गुना भर ने पूरा, सॉरी, इसे उनके शिष्य गुना भद्र ने पूरा किया, जिनसे इनकी पार परस्व की जीवनी है, जो कि छंद शैली में लिखी गई है। अमोघ वर्ष के शासनकाल में ही व्याकरण पर साकात साकात्यायन द्वारा रचित अमोघ वृद्धि तथा गणित पर वीरचर्या की गणित सर संग्रह की रचना की गई है। राष्ट्रकूट काल में ही केंद्रीय साहित्य प्रारंभ हुआ। केंद्रीय काव्य शास्त्र पर पहली पुस्तक कवि राजमार्ग के रचयिता खुद अमोघ वर्ष फर्स्ट थे। ठीक है? केंद्रीय काव्य के प्राचीनतम तथा महानतम रचनाकार तथा आदि पुराण और विक्रमा, विक्रमार्जुना विजय के लेखक पंपा फर्स्ट जो दसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में हुए, शांति पुराण के लेखक पोना दसवीं शताब्दी के तीसरे भाग में हुए, वे भी एक प्रख्यात कवि थे। अब देखिएगा, राष्ट्रकूट जो काल था उसमें सेना का विस्तार, ठीक है। तो देखिएगा, राष्ट्रकूट सम्राट हैं, साम्राज्यवादी और साम्राज्य का विस्तार करने वाले थे। तो इन्होंने क्या किया कि अपने लिए एक विशाल तथा शक्तिशाली सेना बनाई थी, ठीक है। तो राजधानी है, इसमें स्थायी सेना रहती थी तथा युद्धों के समय सामंत अपनी सेनाएं भेजते थे। कुछ सम्राट जैसे गोविंद तृतीय, इंद्र तृतीय, कृष्ण द्वितीय आदि उच्चकोटि के सैनिक विजेता थे, जिन्होंने दक्षिणी भारत के अतिरिक्त उत्तरी भारत को भी अपनी, अपने सैन्य बल से जीता था। राष्ट्रकूट सेना में सभी वर्गों के लोग रखे जाते थे। इसमें जैसे कि ब्राह्मण है, जैन सैनिक, ये सारे के सारे थे। कुछ प्रसिद्ध राष्ट्रकूट सेनापति चक्के, श्री विजय, मार सिंह आदि जैन मतानुयायी थे। राष्ट्रकूट सेना में पदाती सेना का ही सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्थान था। इस प्रकार राष्ट्रकूट सम्राटों की शासन व्यवस्था निपुण तथा उदार थी। इसमें प्रजा का बौद्धिक तथा नैतिक दोनों ही प्रकार का उत्थान था, ठीक है। अब देखिएगा, राष्ट्रकूट राष्ट्रकूट राज्य की आय का जो प्रमुख साधन है वह भूमि कर था, जिस उद्रग इसे उद्रक अथवा भोग कर भी कहा जाता था। ये उपज का चौथा भाग होता था और प्राय अनाज के रूप में लिया जाता था। जो भूमि अनुदान में दी जाती थी वह सभी करों से मुक्त होती थी। दुर्भाग्य जो अकाल वगैरह, जो विपत्तियां वगैरह आती थी उनमें कर को माफ़ कर दिया जाता था अथवा उसकी मात्रा कम कर दी जाती थी, या तो माफ़ ही कर देते थे या फिर कर की मात्रा को कम कर दिया जाता था। भूमि कर के अलावा खानों, वनों, क्रय विक्रय की वस्तुओं तथा चुंगी आदि के द्वारा भी प्रभुत आय होती थी। सामंत भी समय समय पर सम्राट को कर, उपहार आदि दिया करते थे, ठीक है। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने राष्ट्रकूटों के शासन प्रबंध के बारे में जानकारी प्राप्त की। वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। हमारे YouTube channel IndiaOldDays को आप लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, ठीक है।